बुरहनपुर जिले के ग्राम दर्यापुर में वालमी की जल्पान ग्रहप पर घर के मसाले से आलू गोंडे बनाये जाते हैं इनका स्वाद इतना अच्छा है कि मध्यपर्देश की मुख्यमंद्री शुरा सिंग चोहान भी इस आलू गोंडे के दिवाने हैं जब भी वा बुरहन पर पहुचते हैं यहां के आलू गोंडे जरूर खाते हैं कई बार तो वा स्वयम भी दुकान पर आलू गोंडे खरीदने के लिए पहुचे हैं मध्यपर्देश और महराष्ट की ओर से आने जाने वाले लोग भी इस दुकान पर ही रूखते हैं और नास्ता करने के बाद आगे का सफरताई करते हैं इस दुकान पर मिलने वाले आलू गोंडे का बजन करीब 100 ग्राम के आसपास रहता है और इसकी कीमत मातर 12 रूपे हैं यहां पर घर के बनाए हुए मसाले से इस आलू गोंडे को तयार किया जाता है जब दुकान संचाला कडू तुकाराम सबकाले से बात की तो उन्होंने कहा कि घर पर तयार कर मसाले से आलू गोंडा बनाया जाता है मेरी दुकान के आलू गोंडे बहुत परसिद्ध है मद्य परदेश के मुख्य मंतरी शिवरा सिंग चोहान के साथ कई सेलेब्रीटी भी दुकान पर पहुच कर नास्ता करते है और कई मुसापिर तो अपने साथ अपने रिष्टिदारों के लिए भी लेकर जाते है यह आलू गोंडा 8-10 घंटे तक खराब नहीं होता है महारास्ते के लोग के पशन करते है यह नहीं है शकंग करते हैं यह और जेश्टी सब्सक्रीव व्यां मतर यह रहा है कड़ो भाई कि तुका नहीं है? हाँ कड़ो भाई बहुत पहले से आ रहा हूं? बहुत पहले से क्या रहा हूं? अप्यान